सीमा ने अपने मंत्रियों को दी खुली चुनोती साफ साफ शब्दों में कान में डाल दी यह बात आमाद्वी पार्टी द्वारा पंजाब में उसकी सरकार की जो इमानदार छवी पेश की जा रही थी उसपर स्वास्त मंत्री विजेश सिंगला ने दाग लगाने का काम किया है विजेश सिंगला ने जुकिया है उससे आमाद्वी पार्टी की पंजाब सरकार पर सवाल खड़े हो उठे है पार्टी के साथ सा सरकार शर्मसार हुई है विरहाल विजे सिंगला को तो मंत्री पद से बरखास्त कर दिया गया है और उनके खिलाफ पुलिस कारवाही की जा रही है मगर यह सब कुछ सामने आने के बाद अब सियेम भगवंत मान का मा था काफी जादा ठनका हुआ है और उन्होंने अपने मंत्रियों को अब एक खुली चुनौती जारी कर दी है मिली जो अनकरी के रूसर विजे सिंगला का मामला सामने आने के बाद सीयम भगवन्त मानने अपने मंत्रियों के साथ एक एहम मीटिंग की यह मीटिंग मंत्रियों को हिदायत देने के लिए ही बुलाई गई थी मीटिंग में CM मान अपने मंत्रियों को साफ साफ शब्दों में फिदायक देते हुए कहा है कि वह कताई भ्रस्टाचार में लिप्त ना हो वरना उन पर भी वही कारवाही की जाईए जो विजे सिंगला पर हुई है CM मान ने साफ कर दिया है कि सरकारी काम में परिवार के सदस्यों या रिष्टदारों को शामिल नहीं किया जाना चाहिए उन्हें सरकारी काम का जिससे हर हाल में दूर रखे इसके लावा यह भी सुनिश्यत किया जाए कि कहीं वे आपके नाम पर रौब तो नहीं जाड रही है CM मान का मानना है कि सरकारी काम का जिससे परिवार के सदस्यों या रिष्टदारों को शामिल करने से भस्ट चार या पनपता है इसके साथ ही मानने विधायकों के लिए भी यही फर्मान जारी किया है बरहाल CM मान की इस हिदायत से मंत्री विधायक अब समल कर चल रही है क्योंकि वे जान रही है कि CM मान जब विजे सिंगला की कुरसी छीन सकते हैं तो उन पर भी यह नौबत आ सकती है